हेलो दोस्तों कैसे आप लोग अच्छे होंगे श्वागत हापका हमारी यूट्यूब चैनल एल लैनिक विद्रगेश में है आज से हम लोग बिश्वभगोल पढ़ेंगे और यह जो बिश्वभगोल का अध्याय है यह सभी भरती परिच्छाओं के लिए सबसे ज्यादा महत महत पूर्ण है खासकर NCRT पैटरन की जब आती है तो यह सबसे आदा महत पूर्ण हो जाता है और यहाँ पर जो हम लोग बिश्वभगोल आसे पढ़ने जा रहे हैं वह पूरी तरीके से NCRT पैटरन पर ही पढ़ेंगे देख रहें बिश्वभगोल NCRT और यह क्लास नोट से और इस क्लास नोट के तरहत हम लोग पढ़ेंगे और यह प्रयाश करेंगे कभी भी किसी भरती परिच्छा में यहां से आपके प्रश्ण कभी कलत ना होने पाए तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी साथ रहेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज से पहला टॉपि को लेकर हम बात करेंगे तो जो सबसे पहले अगर हम यहां पर देखें यहां पर आपके लिए एक छोटा सा सब्दावली आया है जिसका नाम है सौर मंडल तो प्रश्ण उड़ता है सौर मंडल किसे कहते हैं इस यह अंग्रेजी में हम सोलर सिस्टम कहते हैं क्योंकि NCRT डे है हमरे सौर मंडल में कुल कितने ग्रहे हैं यह अदो आपको पताई है अब यह प्रता है कि सवर मंडल का जनक कुछे कहते हैं तो याद रखेगा नहरिका को सौर मंडल का जनक कहते हैं। है नेहरिका कhelmенно का जलक है और हिल्गर फिभासे शूर्मंडल की बात करें तो सोरनना हमारा है उसमें शूर्ह जो ताहा है उसके साथ 8 ग्रह सौर्व के क्की साथ क्या है अङर सब्दकारत है, सूर्व marine पूर में करना क्ए amongst सूर्ज है सूर मंदल से सम्मंदित ग्रहों को परिभासित करने के साथ साथ उनकी मनता देने काम अन्ताराश्टी खगोल संग इंटरनेशनल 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 एस्ट्रो नामी यूनिट करता है ठीक है अन्ताराश्टी संग इंटरनेशनल इस्ट्रो नामी यूनि तरीके से चर्चा करेंगे बातों को लेकर चलेंगे तो यहाँ पर हम अभी देखेंगे इसमें ग्रहा होते हैं छुप्द ग्रहा होते हैं इन शर्दी को मिलाकर हमारा शौर मंडल बनता है फड़ा फड़ा आप लोग कॉपी कलम भी लेकर बैठे रहेगा साथ में लेक्चर क्या क्या सिखा मैं आपको बता दूं कि जो सौर मंडल यह सौर मंडल का आर्थ होता है सूर से संबंध और सूर के चारोर परिवार मंडल कहते हैं और सौर मंडल में प्रारम में 9 लेकिनी समय 8 ग्रहा है प्लूटो यम कुबेर जो था उसे ए आई यू इंटरनेश्टनल सटा कर उसे बौना ग्रह दे दिया गया अब हमारे यहां कुल ग्रहों की संख्या आठ है और इसका मुख्या सूर्य है और सूर की चारों तरफ यह घूंगते रहते हैं और जो हमारा सौर मंडल है इसकी जो जनक है कौन है निहारिका है यह सारा चीज एंसेटी के डेटा है बात करते हैं कि ग्रह क्या है और आप को पिकलम बिलियर इसके साथ साथ भी मागी भी बताएंगे ग्रह को प्लैनेट कहते हैं अगर इसकी हम डिफनीशन जाने तो आपको अमबल चल की वादसा में ग्रह वी आकासी पिंड होते हैं जिनके पास ना खुद कुश्मा होती है ना खुद का प्रकाश होता है यह अपने साथी जो तारा होता है उसी से प्रकासित होते हैं और उसी का चकर लगाते हैं इनका आकार जो तारे होते हैं उनके पैसा छोटे होते हैं इनका घनत तो अधीक होता है यह ठोस या द्रववस्था मिलते हैं कुछ गरहों का घनत तो कम होता है कुछ का चादा होता है यह बड़े दिखाई देते हैं क्योंकि प्रितिवी के समीप है इसलिए हमें क्या होता है यह प्रितिवी के समीप है ग्रह इसलिए में बड़े दिखाई देते हैं और सभी ग्रह जो है अपने तारों की परिक्रमा कहते हैं और जैसे कर्एकों को अंग्रेजी में प्लेनट केहते हैं जिसका अर्थ होता है परिभ्रमक अर्थाद चारो और घूमने वाला ग्रह ऐसे खगोली पिंड होते हैं जो सूर के चारों सूर कहिए या अपने तारे सूर या तार गोई भी कह सकते हैं एक निश्चित दिशा में परिक्रमा करते हैं इसके पास स्वयम का प्रकाश होता है लेकिन उस्मा नहीं होता ध्यान दीजेगा उसके पास उस्मा नहीं होता अपने साथी तार और जो नौमा ग्रह था उसे 2006 में यम जिसका नाम था प्लूटो कुवेर्व नाम से जाना जाता था उसे ग्रह के सरणी सटा कर उसे बौना ग्रह के सरणी दिया गया क्यों कि वह अपनी चक्कर के अलामा वह दूसरे की चक्कर को कारता था तो हमने एक ग्रह में देखा कि वह आकासी पिंड जो सूर के चार और चक्कर लगाते हैं और उन्हीं से प्रकासीत होते हैं किसी की कच्छा को प्रभावित नहीं करते हैं उन्हें क्या कहते हैं उन्हें क्या कहते हैं उन्हें क्या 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 है अगर आच्छा है तो लेल वैसे वेकि उपग्रह एक ऐसा टॉपिक है जहां से प्राय परिच्छाओं में प्रश्ण आते हैं उपग्रह क्या है उपग्रह खगोली पिंड है उपग्रह क्या है एक खगोली पिंड है जो ग्रहों के जो ग्रह होते हैं उनके चारो और परिभ्रमण करता है उनके चारो चक्क्र जैसे भी हम लोगों ने क्या देखा कि जो ग्रह होते थे वह तारों के चक्कर लगाते थे लेकिन जो उपग्रह होते हैं इनके पास भी स्वयम का प्रकास नहीं होता सौरमंडल में लगभग सौसे अधिक उपग्रह है जो सौरमंडल हमारा है उसमें सौसे अधिक उपग्रह है उपग्रह दो प्रकार की होते हैं एक तो होते हैं प्राकितिक उपग्रह तो प्रकार की होते हैं एक होता है प्राकितिक उपग्रह दूसरा होता है कृतिम उपग्र होते हैं जिन्हें मानों अपने उद्देशों की पूर्ति करने के लिए अपने प्रिथिवी किया अनिक्रहों की कच्छा में स्थापित करता है उसे हम कृतिम उपगरह कहते हैं प्राकितिक उपगरह वे होते हैं जो प्रिथिवी के धरातल से एक निश्चत उद्देश से मान प्राकते को उबगरह कर लेती है इस प्रकार पूरा कर लेती है अगर हम उबगरह के बारे में कुछ बाते जाने हैं तो यहां पर हम देखेंगे कि अग्रह वियाकासी पिंड होते हैं जिनके पास नखुद कुस्मा होती है नखुद का प्रकास होता है यह अपने मातग्री की परिक्रमा करते हैं तता साती सूर की परिक्रमा भी करते हैं ग्रोहों की भाती इनके पास भी अपना प्रकास नहीं होता ये अपने साथी तारे अथ्वा सूर के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं और अगर हम देखेंगे तो जो ग्रह की भाती होते हैं उब्ग्रह भी ऐशे होते हैं वो भ्रमरपत जो होता उनका अंडाकार होता है बुद्ध और सुक्र ग्रह के पास अपना कोई उग्रह नहीं है, पिथीवी का एक मात उग्रह चंद्रमा है, सब्रवाधिक उग्रहों वाला ग्रह है, जो हमारा भ्रास्पती है, इन सभी के बारे में हम लोग अभी आगे एक करके चर्चा करेंगे, ठीक है, तब तक आगे ब करते हैं, तो तारा क्या होता, इसको इस्टार कहते हैं, यह तो आप पहले से भच्पन से पढ़ते आ रहे हैं, तारा गैसों से बने होते हैं, इनके पास स्वेम की उस्मा तथा प्रकास होती है, जो तारे होते हैं, इनके पास स्वेम की उस्मा होती है, स्वेम का प्रकास हो जिसे भी बड़ी मात्रा में वो सर्जित करते हैं, यह ऐसे खगोली पिंड होते हैं, जो आकार में बड़े और गर्म होते हैं, यह ऐसे खगोली पिंड होते हैं, जो आकार में बहुत बड़े होते हैं, और साथ साथ गर्म भी होते हैं, सूर भी हमारा क्या एक कारा है, जो सौ 1,000 degree Celsius है रात के समय चमकते हुए अंगिनत तारी शूर के समान ही है लेकिन दूर होने की करद छोटे दिखाई देते हैं यह इतनी दूर हैं यह कैसे दिखाई देते हैं यह हम सब को छोटे दिखाई देते हैं तो आगे हम लोग देखेंगे कि पर में लोग पढ़ा रहे पुर कर्या है था यहां पर हमने देखा कि रात के समख्य चमकते हुँ अन्गिनत तार्यों के समान दिखा देते हैं लेकिन अतिधिक दूर होते हैं सूर के नस्दीक प्रमुक तारे देखा जाए तो प्रक्षिमा सेंचूरी है अगर प्रिथिवी के बाद अगर देखा जाए कि सबसे नस्दीक तारा के आज पहले सूरे हैं सूर के बाद प्रक्षिमा सेंचूरी फिर अलफा सूंचूरी के नाम से जाना जाता है अब अगर हम तारों के बारे में अन्य कोई बात अगर आपको बताएं तो अगर हो सकता कि परिष्छाक दिश्टिकोर से जो महत्वण आपको तो उनके बारे में देखें देखें जो तारा होता है तारा के बारे में अगर आप जानना चाहें तो मैं कई बात आपको बताऊंगा कि तारा मे को जानते रहेगा क्योंकि यहां से आप सभी को बहुत कुछ जानने को सीखने को मिलेगा ठीक है क्योंकि तारा क्या है तारा किशे कहते हैं तारा को पत्ति कैश होती है यह बहुत ही बड़ा और एक लंबा लेकिन फिर भी आप लोग को यह जानना चाहिए अगर हम लोग तारों का जीवन चक्र देखें तो तारा जो होता है यह प्रकासवान प्रकास उत्पन करने वाला ख़वोली पिंड को तारा कहते हैं तारा के वारे देख लिया ठीक है आकास गंगा की तीसरी भुजा में हैट् के बादल बनने सुरू हो जाते हैं जिने श्टेलर नेबूला के नाम से भी जाना जाता है और अच्छे एक बात आप लोग को है तो अगर आप कॉपी कलम लेकर बैठे हो तो साथ में लिखते भी चलिएगा जो तारा होता है जिसे जब श्टेलर नेबूला काफी बड़ा ह है क्योंकि आपको इंसेयाटी डेटा पढ़ना है इसलिएं कुछ चीज़ा आपको ना बताकर सीधा कॉंसेप्ट की तरफ लेकर चलेंगे ताकि आपको ज्यादा ज्यादा समस्या आना हूं खासकर पढ़ने से लेकर समझने के लेकर जी हां देखिए एक पलसर आता है प्रिसी समस्या हो जाएगी अगर यहाँ पर हम शूर की बात करें अगे टॉपिक हमें पढ़ना है तो हम लोग शूर को अच्छे से पढ़ेंगे और हम यह देखेंगे कि शूर में क्या सी चीजी हैं जो हमारे परिच्छा में बार बार पूछी जाती हैं लेकिन अभी उसक लेन के प्रक्रिया होती है और इनका जो सूर के सता काता आप मन 16 डिगरी सल्सियस है तो इस सभी तथ्यों को हम लोग उने देख लिया है पढ़े लिया है अब हम लोग प्रियाश करेंगे कुछ इसके बाद कुछ अन्य तथ्यों को भी पढ़ा जाए तो फड़ा फड़ा चलिए अगला आपके पास आता है नचत्र मंडल इसके नचत्र मंडल किसे कहते हैं अगर पता है तो जल्दी से बताएगा नहीं पता है तो हम आपको बताएंगे कि नशत्र मंडल क्या होता है नशत्र मंडल कि शे कहते हैं फटाफट बताईएगा कमेंड करके जित्ते लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं फटाफट कमेंड करके बताईए क्या आपको नशत्र मंडल पता है अगर है तो ठीक है नहीं है तो फ जैसे अर्सा मेजर देखे आपको अर्सा मेजर बिग बियर इसी प्रकार का एक नच्छत्र मंडल है यह बहुत ही आसानी है सरलता से पाचाने जाने वाले सब्तरशी तारा श्मौल बियर होता है यह साथ तारों का शमू होता है प्राचीम काल में दिशा के निर्धार के समय र कैते हैं अर्सथि ध्रूत आरी के बारे में आपको एक बास जानते रहना होगा कई परिछा में पूछा जा चुका ऑधा यह उत्तरव दिशा का इंगर्सा इंभी रिप्रकारता है यह चीज़ को पता होने चाहिए चीज़ आपको जानते रहना चाहिए विए कि भुष्ष में ऐसे पुछा जाता है क्योंकि खासकर जो मैं आपको पढ़ार हो इंसेटी का पैटर इंसेटी डेटा है तो वहां पे पूचा है कराम खो जाता है रात में जाने लगता है तो समझ में नहीं आता हो कहां ज जानते हैं तो यह बहुत सारी चीज़े आपको थी जो परिच्छा में आपके लिए उप्योगी हो सकती थी आगे बढ़ते हम इसके अने तथे के तरफ कि हमारों देश से नोट्स के अलामा भी इतर चीज़े भी हम आपको बताते चले जो प्राया पूछा जाता है अब हम जो पढ़ने जारे जो टॉपिक है वो उसका नाम है और कच्छा याईसे और बिट कहते हैं कच्छा सौनमंडल के सभी 8 ग्रह एक निश्चित पत पर शूर का चक्कर लगाते है यह पत दिर्ग वित्ताकार है यह कई बार पर इच्छा गया है कि सूर जिस पत पर चकर लगा करेंगे सारी चीजें एक करके सभी तत्यों को मताएंगे समझाएंगे अगला आता है एक छूत ग्रह इसे हम एस्ट्रोनायट बेल्ड कहते हैं अब इसको बता भी दे रहे हैं आगे जम इसको पढ़ाएंगे तो हम इसको और अच्छे तरीके से डाइग्राम में दिखा कर स समझा कर आपको बताएंगे यह का होता है कहा होता है इसका उपयोग क्या होता है यह कैसे बना है इन सभी के बारे में हम आपको एक के करके सभी तत्यों को बताएंगे ठीक है लेकिन यहां पर छूत ग्रह को थोड़ा साब को बताना जुरूर चाहेंगे परिच्छा में यह से प्राया प्रस्ण आता है तरों के अत्रिक्त चोटे पिंड भी चक्कर लगाते हैं इन इसे चुद्धग्रह कहते हैं कि यह के ही भाग होते हैं या ग्रहों से तूटकर अलग हुए हैं समानता चुदग्रह मंगल और भैस्पती कच्छा की बीच पाई जाती हैं इसलिए इस बात को आप जानते रहें गाँ ठीक है आगे बढ़ते हैं थोड़ी सी बात और है आपको वो भी देख लेते हैं जो आपके परिच्छा में बार-बार पूछा जाता है उन सभी के तथ्यों को बारे में जानकारी रखना पढ़ना अगला है उलका पिंड छोड़ा टॉपिक है आपका उलका पिंड तो उलका पिंड क ने किया है कहां से कहते हैं इसे में या पिंड को यह अंत्रच में ती ब्रगती से घुमते हुए एक अत्य bios worldwide गैसे बने होते हैं और जैने वै안 मंडल में प्रिवेश करते हैं इसके पास गुजर रहे हैं तो जा जाते हैं तो गर होते हैं उनके तेड़ी से प्रकास दिखता है और प्रकास को रूप में धेरेदरे πिथिवी के तरफ बढ़ते हैं और छाड़ भर में गायव हो हो जाते हैं इन्हें हम पूरता तारा कहते हैं इन्हें क्या कहते हैं शूटिंग इस्टार कहते हैं इन्हें क्या कहते हैं शूटिंग इस्टार या तूरता हुआ तारा कहते हैं लोग कहते हैं मन्नत मांग लो आपकी मुरादे पूरी जाएगी ऐसा कुछ नहीं है यह मतलब मन के भर में ऐसा कुछ न लबक सभी उलका पिंड घरसीतों का पूरता नश्ठ हो जाते हैं और जब यह जलका नश्ठ होकर पिंड के रूप में प्रिशिव गिरते हैं उसे हिम उलका पिंड कहते हैं जब यह उल्का जो होता है जो केटु होते हैं है के दम कि अखता है क्षयक घंठ सब्सक्राइब को चैनलते जांते के अधिर को हम केज़या के नाम से जानते हैं जयिए केटु प्रिफिभी पर पहुषता है तो यह असी किलीमेटर परिछिवी के चाथ वेंच से नाम इनसे भी जानते हैं यह आप लोग जानते रहेगा और देखा जाए तो प्रिछिवी की सब सता पर मिलने वाला सबसे बड़ा उलका पेंड होवा वेस्ट था क्या नाम था उसका होवा कि उसे हम बॉलाइट के नाम से जानते हैं क्या कहते हैं यह आप जानते रहिएगा फिर पितिवी की सता पर जो मिलते हैं अफसिस्ट गोला उन्हें टेक्स्टाइब भी कहते हैं तो यहां पर देखेंगे अगर हम यहां पर चार और चक्कर लगाने वाले पत्थल के चुड़ परसन कारण गरम होकर जल जाते हैं कभी-कभी यह उलका पिंड जले हुए बिना पिछवी पर गिरते हैं इसे धारातल पर घड़े हो जाते हैं यह तो आप जानते रहेगा इन्हीं टूरता हुआ तारा शुटिंग और बाद में लोग और अच्छे से पढ़ेंगे यहां पर बहुत सारे चीज़ें में आपको देखने को जानने को मिलेंगी ये लाखो तारों का समू होता है हमारा सौर मंडल भी इसी आकास गंगा का एक भाग है प्राचीन भारत में इसी कलपना आकास में प्रकास की एक बहती नदी से की गए थी की प्रकास इक नदी बहती है और इसी गनाती से दुग दमेखला या मिलकी वे नाम दिया गया आकास ग देखा कि सौर्मंडल जो है आकाज गंगा का हिस्सा है आकाज गंगा यहाँ लोग को देखने एक दूसरे से सहब यहाँ पे जुड़ हुए ठीक है वुमीद कर आप लोग को समझ में आ रहांगा आप लोग देख भी रहे होंगे जैसे आप ने आपके देख लिया कि सौरमंडल जो है एक आकासगंगा और में उर्ज्या पदात का वित्रण समान नहीं धा घनत में भिन्ताएं आही इसके पढ़ाम रूप पदात एक एक जगह होने लगे और फिर उनसे गरम बंदाकनी की बात करें, तो बंदाकनी का वह भाग जो पिधिवी से एक प्रकास सरिता, एक दुग्द की तरह, ग्णदि की तरह बहता, औक यहाँ आगे क्या पढ़ना है यहां प्रिविंप्रकार की उस्वी बाराति है तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं विभिन परकार ग्रह है हमारे सोनमंडल में आठ ग्रह है दूरी के अनुसार बुद्ध शोक प्रिथवी मंगल भ्रहसपती शनी अरुण वरुण है वर्द होजा च्छा में कुल नौ ग्रह थे नौ आग्रा प्लूटो को जिसे अंतारा ब्राउन डार्फ खोजा ठीक है तो बाउन ड्रफ जो होता है मतलब इसे हम जी यहां ड्राफ प्लैनेट कहते हैं इसे संग्या दी जाती है इसके बारे हम लोग आगे पढ़ेंगे जब के ग्रह को पढ़ेंगे तो हम इन सभी के बारे में कि क्या है कब हुआ कैसे की बैटा और आपके भरती परिच्छा को लेकर ठीक है तो अल्लेंग क्लास जोइन करने के लिए आप 630-634-367 पर वाट्साइप करके जान सकते हैं अल्लेंग क्लास के लिए फेस्बूक के अगर यूजर है तो इलनी बिदुर्गेस और टेलीग्राम पर दुर्गेस सर्च करके आप अबी इसके बाद हम लोग जो आगे पढ़ेंगे वो ड्याग्राम के अधार पर पढ़ेंगे रिस्षमा आपको बता दूं किसके बाद क्या जो हम लोग को इसब से नस्देग का तार यह hy क्याते है इसके बाद आठ ग्रहां हैं जिने हम बुद्ध शूक्र प्रिथिवी मंगल ब्रहसपति शनी अरुण और वरुण के नाम से जानते हैं और हमने देखा इन ग्रहों की बीच में बुद्ध शुक्र ग्रहों के बीच में एस्टुनाइड वेल्ट हैं इसे हम सुद्ध को एक-एक करके पढ़ेंगे ताकि परिच्छा में आसे कभी प्रश्ण आपके गलत नहोंने पाई और आप जादा-जादा श्कॉर करें हमारा और आपका सबसे बला उद्देशी होगा कि हमें और आपको परिच्छा में सबसे ज्यादा और बहतर श्कॉर करना है उमीद करते यह टॉपिक एतथ आप लोगो समझ में आ रहा होगा तो आप लोग online class से जुड़े रहेगा उसके लिए आप लोग 630-634-367 पर WhatsApp करके online class समझी जंकारी ले सकते हैं और टेली ग्राम पे दुर्गेश सर्च करके इलेनी पे दुर्गेश से आप जुड़े रहे सकते हैं ठीक है इसी के साथ हम आप से सवाल पुछेंगे उमीद करते हैं अगली वीडियो में आप सभी उस सवाल का जवाब देख कर रखेंगे आधनिक भोगोल का जनक किसे कहते हैं ठीक है तो फटफट कमेंट करके आप लोग कल बताईएगा और भोगोल का पिताकिशे कहते हैं और आधनी भोगोल का पिताकिशे कहते हैं यह दोनों प्लब्शों का जवाब आप लोग कमेंट सक्षिं में जरूर दीजएगा जो लोग आप प Só first question quarter का आपको साथ देगा प करके पूश्च रकते हैं बहुत धन्यवादा सभी शादी का बेस्ट आफ लग्ध जय हिंद जय भारत